आज हम जानेंगे किडनी रोगियों के लिए अदरक के सेवन के बारे में कि क्या किडनी रोगी अदरक का सेवन कर सकते हैं या नहीं। वैसे तो अदरक लगभग हर किसी को फायदा पहुंचा सकता है, लेकिन इस वीडियो में हम किडनी रोगियों के लिए अदरक के सेवन की चर्चा करने वाले हैं और साथ ही ये जानेंगे कि किडनी रोग में अदरक का सेवन कैसा रहने वाला है। अगर आप भी किडनी से जुड़ी किसी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहे। और अगर आपने अभी तक हमारे channel kidney treatment in Ayurveda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब बिना समय गंवाए हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वैसे तो अदरक किडनी के रोगियों को नहीं खानी चाहिए क्योंकि अदरक सोडियम और पोटेशियम से भरपूर होता है, जो किडनी के मरीजों के लिए खराब माना जाता है। लेकिन अगर आप किडनी के मरीज नहीं हैं और अपनी किडनी को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आप अदरक का सेवन जरूर कर सकते हैं और इसके सेवन से अपनी किडनी को बिल्कुल हेल्दी रख सकते हैं। साथ ही अदरक के सेवन से आप अपने कैंसर के खतरे को भी कम कर सकते हैं। इसके अलावा इसके उपयोग से आप अपनी डायबिटीज और हार्ट की समस्या में भी राहत पा सकते हैं। अगर आपको मांसपेशियों में दर्द की समस्या है तो अदरक आपको इस समस्या में निजात दिला सकता है। साथ ही अदरक का इस्तेमाल आपको सर्दी और जुकाम जैसी समस्याओं से भी आराम दिलाता है। तो अगर आप किडनी के मरीज हैं तो अदरक के सेवन से दूर रहें। साथ ही किडनी के सही ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।